हेलो दोस्तों सुँआगㄋ थे आप सुभी का. یاईस होम डिजैन के फिर सेक्ते वीडियो में. दोस्तों आज किस वीडियो में देखने वाले हैं. 32 फित इंटू 34 फित का घर का डिज़ाइन. जैसा कि आप इस्क्रίν पे देख पाराऊंगे, तो दूस्तों चलिए सबसे पहले इसके अंदर में क्या-क्या है वो देख लेते हैं उसके बाद इसका नक्षा देखेंगे डायमेंशन के साथ ठीक है तो जैसा कि यहां पर देख सकते हैं सामने इसका रोड है ठीक है और सामने कुछ open space रखा गया ठीक है इसकी लंबाई की ब अपने 3D में देखा और यहां पर देख लिजे सामने इधर से entry दिया गया है ठीक है यहां पर सामने बरामडा है और यह वाला देख सकते हैं यहां पर सीरी के नीचे बाइक वगएर भी लगा सकते हैं और इधर से ही first port पर जा सकते हैं और इधर से घर के अंदर भी जा सकते तो चलिए इसके अंदर में देखते हैं उससे पहले यहां पर इसका च्छत में देख लिजे कि साप्ट वगएरे दिया गया है ठीक है साइट से इसका कुछ भी जगा नहीं छोड़ा गया जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों इसके लिए यहां पर वेंटिलेशन के लिए य साइट में यहां पर देखें तो इधर भी एक साप्ट दिया गया है तो चलिए इसका अंदर में चल के देखते हैं क्या क्या है दोस्तों यहां पर देख सकते हैं सामने का च्छत वगएरे हटा दिया है तो इससे यहां पर आपको सब कुछ अंदर का दिखेगा ठीक है सामन बड़ के सामने यहाँ प Werex doing house के सामने 1 doRE होगा ठीक है इृतर से अंदर आजांगैंगा ठीक है अंदर आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक दानिंग divorced जाता है इस तरह से यहां पे Dining Hall है Dingen Hall के सामने किया गया है इधर हुआ पर utility अडिया गया है एधर washing machine मसीं वगेब आप लगा सकते हैं तो इस तरह से यहां पे च्छत कटा होगा जिस तर्स से आपने च्छत पर देखा और इधर से जो लाइट हौा आएगी इस से वेंटिलेशन हो पाएगा किचेन के लिए और इस बेडरूम के लिए भी ठीक है उसके बाद दोस्तों यहां पर देख सकते हैं इसके साइड में और एक बेडरूम दिया गया है और इसके यहां पर यहां पर यह वाला भी सा अटाने के बाद यहां पर देख लिजे इस तरह से अंदर आए अंदर आने के बाद यहां पर इधर से जब सीरी पर चरहेंगे तो देख सकते हैं इस साइड से सीरी पर चर रहे हैं कहां तक यहां तक ठीक है और यह वाला नीचे जगह यहां पर खाली मिलेगा तो इधर बाइ यहां पर सीरी पे चलके एदी 1st लोड पर जाना है तो इधर से ऐसे करके 1st लोड पर चले जाएंगे तो इस Тरह से यह जार बेडरीरूम इस बनाए गया है आपने देखे लिया पीछे तीन दीजाइंट लिया है यहां पर और एक बेडरीरूम है और इधर बीच में एक main gate लगा देंगे, main gate के बाद अंदर जाएंगे, ठीक है, अभी यहाँ पर open रखे हैं सब कुछ, ताकि आपको पता चल पाए किस तरह का design है, ठीक है, तो यह आप इसका नक्षा देख लेते हैं, तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, यह है उसका सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं कि यह जो नक्षा बना हुआ है, कौन सा facing है, यहाँ पर देख लीजिए, north facing है, इधर ही इसका road है, जैसा कि आपने 3D में देखा, और यह ground floor का नक्षा है, ठीक है, दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, सामने 20 feet का यहाँ पर जगह र सामने में देखा किस तरह का design था, उस design को बनाने के लिए यहाँ सबसे पहले, 3-4 feet यहाँ पर च्छत बराएंगे, और इस side भी 3-4 feet यहाँ पर बराएंगे, इस room के सामने ठीक है, और सीरी के सामने में च्छत यहाँ पर नहीं निकालेंगे, ठीक है, और उसके बाद सीरी के नीचे gate लग जाएगा, जैसा कि आपने देखा था, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, इधर से 4 feet का यहाँ पर दोर हो जाएगा, 4 feet का दोर के बाद अंदर आते हैं, अंदर आने के बाद 11 by 8 का एक बरामडा दिया गया, ठीक है, यहाँ पर बैठने के लिए एक बरामडा म मिल जाता है, जिसका साइज है, 16 feet 9 by 10 feet 4, और सामने आपर देख सकते हैं, डानिंग हल के सामने 7 feet by 7 feet change का एक kitchen दिया गया है, और पीछे यहाँ पर 2 feet change का एक soft दिया गया, ठीक है, यहाँ पर आप वासिं एरिया के तरह इसे यूज मिला सकते हैं, और उसके बाद यहाँ पर 10 by 11 का दिया गया है, और यह वाला room यहाँ पर देख सकते हैं, 9 feet 10 inch, यानि यह भी 10 feet का है, यानि 2 inch इसमे कम है, और यहाँ पर देख लिजिए, 2 feet 2 inch का यहाँ पर एक soft दिये हैं, और यहाँ पर एक toilet combine bathroom दिये हैं, जिसका size है 7 feet by 4 feet, और यहाँ पर इदर से सीरी पर जड़के 1st floor पर जाएंगे, तो इसके लिए यहाँ पर अप दिया गया देख सकते हैं, ऐसे करके 1st floor पर जाएंगे, और step की जो चौराई यहाँ पर लिया गया है, 3 feet चेंज का लिया गया है, तो इस तरह से इदर से सीरी पर चरके उपर जा सकते हैं, बाहर से और अंदर से भी यह व कोई वी विंडो बाहर से नहीं दिया गया ठीक है, यानि खिरकी बाहर से नहीं दिया गया है, और लंबाई की बात की जाएते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, 34 feet की लंबाई है, तो इस तरह से यहाँ पर 34 feet लंबाई और 32 feet चौराई दिया गया ठीक है, दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं 32 इंटू 34 ये 1888 स्क्रार फिट होता है तो इस मकान को लगबग बनाने में फिनिस करने में खर्च हो जाएगा 13 से 15 लाग ठीक है 13 से 15 लाग तक में ये मकान बनके तैयार हो जाएगा तो दोस्तों आपने देखा डिजाइन कैसा लगा आप कमेंड में जरू कि आप कि आपके है